नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मैं रानी गुप्ता आपके साथ और बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें कि चुप मूवी शानदार परफॉर्मेंस थिएटर में करती हुई दिखाई दे रही है। आपको बता दें कि कल नेशनल सिनेमा डे था और इस मौके पर पचहत्तर रुपए टिकट्स मिल रहे थे। इसके बावजूद चुप मूवी ने तीन से चार करोड़ का कलेक्शन पार किया है, यानी कि फर्स्ट डे का जो कलेक्शन है चुप मूवी का वो तीन से चार करोड़ रुपए हुए हैं। वही अगर बात इस फिल्म के बजट की करें तो सिर्फ दस करोड़ के बजट में ये फिल्म बन के तैयार हुई है। तो कहीं ना कहीं जो क्रिटिक्स हैं वो ऐसा मान रहे हैं कि ये मूवी जल्द ही इस हफ्ते में अपना जो बजट है वो आसानी से रिकवर कर लेगी। इसी के साथ ही ये मूवी बहुत अच्छी साबित होगी Sunny Deol और Dulquer Salmaan के लिए भी, क्योंकि जिस तरीके से उनकी परफॉर्मेंस इस मूवी में रही है उसकी सभी सराहना करते हुए दिखाई दे रहे हैं। चाहे बात हम Sunny Deol की शानदार वापसी की करें या फिर Dulquer Salmaan ने जो एक्ट प्ले किया है इस मूवी में उसकी बात करें, ये दोनों ही किरदार अपनी एक्टिंग को बखूबी जज करते हुए नजर आए हैं। इसी के साथ ही जिस तरीके से इसमें pooja bhatt और श्रेया धनंतरी का किरदार है वो उसकी भी लोग तारीफ करते हुए नजर आ रहे हैं और लोगों का यही कहना है कि जो भी किरदार हैं आर बाल्की के द्वारा जो भी डायरेक्शन किया गया है सारे ही किरदारों ने अपनी अपनी परफॉर्मेंस को जिया है और भरपूर तरीके से पर्दे का फायदा उठाया है और अपनी कलाकारी का सबूत दिया है। इसी के साथ ही फिल्म की कहानी की बात करें तो इसकी कहानी को लेकर भी लोग यही कह रहे हैं कि इसका कॉन्सेप्ट बहुत अच्छा है। पहली बार कुछ हट की चीजें देखने को मिली है, नहीं तो bollywood की तमाम जो फिल्में आ रही हैं लगातार या तो वो फिर कॉपी पेस्ट है, रीमेक है, या फिर उसी चीजों को बार-बार घसीटने की कोशिश की जा रही है जो कि हम पहले भी देख चुके हैं। लेकिन अगर चुप मूवी की बात करें तो ये बिल्कुल हट के है। इसी के साथ ही जो इसके कहानी का कॉन्सेप्ट है वो भी लोगों को पसंद आ रहा है। आपको बता दें दरअसल ये मूवी साइको सीरियल किलर के ऊपर बेस्ड है और उसी के इर्द गिर्द इसकी कहानी घूमती हुई नजर आती है। आपको बता दें अगर इस मूवी के रेटिंग्स की बात करें तो जो क्रिटिक है वो लगातार इस मूवी को अच्छी रेटिंग्स देते हुए नजर आ रहे हैं और ज्यादातर इस मूवी को तीन या चार स्टार ही मिलते हुए नजर आ रहे हैं। इसी के साथ ही अगर हम IMDb की रेटिंग की बात करें तो IMDb ने इस फिल्म को 8.9 रेटिंग दी है। इसी के साथ ही कहा जा रहा है कि ये मूवी भूल भुलैया टू और गंगूबाई काठियावाड़ी के बाद बड़ी हिट साबित हो सकती है bollywood के लिए। इसी के साथ ही जिस तरीके से bollywood की जो कॉन्सेप्ट लगातार चलता आ रहा था कि या तो वो हॉलीवुड से फिल्में चुराते हैं या तो साउथ इंडस्ट्री से उनकी फिल्में चुराई जाती है, तो इस बार आर बाल्की ने अपने डायरेक्शन का बेहतरीन नमूना दिया और नई कहानी लेकर के वो लोगों के बीच में आए। और इसी के साथ ही देखने को मिला कि कैसे नेशनल सिनेमा डे के मौके पर जो थिएटर्स थे वो हाउसफुल रहे और कहीं ना कहीं कहा जा रहा है कि पचहत्तर रुपए में जब टिकट्स बिकी तो इस मूवी ने तीन से चार करोड़ का आंकड़ा पार किया है। तो कहीं ना कहीं इसका असर अब आने वाले हफ्तों में दिखेगा, क्योंकि जब ऑडियंस इसकी तारीफ करते हुए नजर आ रहे हैं तो जाहिर सी बात है लोग इस मूवी को देखने के लिए जाएंगे, क्योंकि इसका प्रचार ज्यादा होता है। जब कोई किसी को बताता है कि मैंने ये फिल्म देखी वो और मुझे ये फिल्म अच्छी लगी, तो जाहिर तौर पर उनके जो दोस्त होते हैं, रिलेटिव्स होते हैं, वो ज़रूर उस मूवी को देखने के लिए जाते हैं। तो चुप मूवी को लेकर भी क्रिटिक्स यही कह रहे हैं कि आने वाले हफ्तों में ये मूवी शानदार प्रदर्शन थिएटर्स के अंदर कर सकती है, क्योंकि थिएटर्स में ऑलरेडी भीड़ देखने को मिली, थिएटर्स हाउसफुल देखने को मिले। लेकिन वही बात अगर हम Brahmastra की करें, शमशेरा की करें, तो तमाम ऐसी फिल्में हैं जिसको लेकर के काफी ज्यादा प्रमोशंस किए गए। जो इनके स्टार्स थे वो बड़े-बड़े टीवी चैनल्स में गए थे अपने प्रमोशन करने के लिए, कई इवेंट इन्होंने किया था ताकि ये मूवी जो है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बीच में पहुंच सके, लोग इस मूवी के बारे में जान सके और थिएटर में आ सके। लेकिन Boycott का ज़बरदस्त असर इन सारी ही फिल्मों पे देखा गया। कितने ही बड़े बजट की फिल्में बनी थी। लास्ट अगर हम Brahmastra की बात करें तो वो 410 करोड़ के बजट में बनी फिल्म है, इसके बावजूद वो लोगों को थिएटर्स तक नहीं खींच पाई। वहीं अगर Chup का हम कंपेयर करें तो Chup मात्र 10 करोड़ में ही मूवी बनी है। और इसी के साथ ही अगर बात करें तो पहले दिन में कहीं ना कहीं ये अपना पूरा बजट निकालते हुए सफल नजर आ जाएगी, ऐसा भी क्रिटिक्स का कहना है। इसी के साथ ही इनके किरदारों की भी लोग तारीफ करते हुए नजर आ रहे हैं। आपको बता दें कि जहां कहा जा रहा है कि Sunny Deol एक बार फिर से bollywood में कमबैक करने वाले थे फिल्म gadar 2 के जरिए, तो उससे पहले ही फिल्म Chup के जरिए Sunny Deol ने दमदार वापसी की है और जहां उनका पुलिस का किरदार है तो उसकी भी लोग तारीफ करते हुए नजर आ रहे हैं। हालांकि इस मूवी को लेकर के आ, कोई नेगेटिव अभी तक रिव्यू नहीं आया है सामने। लोग इसकी तारीफ कर रहे हैं, इसके कलाकारों की तारीफ कर रहे हैं, इसकी कहानी की, और साथ ही जिस तरीके से इस मूवी को डायरेक्ट किया गया है उसकी भी लोग तारीफ करते हुए नजर आ रहे हैं। आपको बता दें कि इस फिल्म के डायरेक्टर are बाल्की हैं, जिन्होंने पहले भी कई हिट और कई यूनिक कॉन्सेप्ट की मूवी दे चुके हैं। चाहे बात हम चीनी कम की करें, पा की करें या फिर पैडमैन की करें, तो तमाम ऐसी फिल्में उनके द्वारा डायरेक्ट की गई हैं जिनका कि एक अलग कॉन्सेप्ट है, एक यूनिक कॉन्सेप्ट पे वो काम करते हैं और bollywood को ऐसी फिल्में देते हुए नजर आते हैं। तो वही अगर Chup की बात करें तो Chup में भी ऐसा कहा जा रहा है कि जिस तरीके से अमिताभ बच्चन का इसमें कैमियो रोल है या फिर कागज के फूल जो कि गुरुदत्त साहिब की एक मूवी थी उसको लेकर के कुछ कुछ इसमें प्लॉट बनाया गया है, तो उसके जरिए यही कहा जा रहा है कि डायरेक्टर ने इस फिल्म के जरिए गुरुदत्त को एक ट्रिब्यूट देने का काम किया है, bollywood को एक ट्रिब्यूट देने का काम किया है और साथ ही जो क्रिटिक्स होते हैं, जो कि मूवी की समीक्षा करते हैं, उसको भी एक बेहतरीन आईना दिखाने का काम किया है, क्योंकि इसमें कहीं ना कहीं यही दिखाया गया है कि कैसे जो साइको किलर है वो उन समीक्षकों और उस क्रिटिक्स की हत्या करता है जो कि मूवी को खराब रेटिंग देता है और उसका क्या इम्पैक्ट उस एक्टर की लाइफ में पड़ता है, उस डायरेक्टर की लाइफ में पड़ता है। ये तमाम चीजें इस फिल्म में दिखाने की कोशिश की गई है। इसी के साथ ही तमाम ऑडियंस से जब बात किया गया तो उनका भी यही कहना है कि उनको ये मूवी बेहद पसंद आई है, चाहे फिर बात Sunny Deol की एक्टिंग की करें या फिर Dulquer Salmaan की एक्टिंग की करें। जहां Brahmastra ने आप बड़ी स्टार कास्ट थी, बड़ा प्लॉट था, खासा वीएफएक्स था, इतने पैसे खर्च किए गए थे ये बताने के लिए कि कैसी है ये मूवी। इसके बावजूद देखने को मिला कि कैसे थिएटर्स खाली थे। तो वहीं अगर Chup मूवी का कंपैरिजन किया जाए तो इसको लेकर के ज़्यादा प्रमोशन देखने को नहीं मिला था। इसकी जो स्टार कास्ट थी वो ज़्यादा अपनी फिल्मों को प्रमोट करते हुए पब्लिक प्लेसेस में या फिर टीवी चैनल्स में नजर नहीं आई थी। सिर्फ इसका एक बड़ा प्रीमियर ही रखा गया था जिसमें कि तमाम क्रिटिक्स को और मीडिया से जुड़े लोगों को बुलाया गया था। इसी के साथ ही बड़े एक्टर एक्ट्रेसेस भी शामिल हुए थे इस प्रीमियर के दौरान, चाहे फिर वो वहीदा रहमान हो या फिर अमिताभ बच्चन हो, ऐसे बड़े-बड़े सेलेब्स शामिल हुए थे जिसको कि इस मूवी ने और अच्छा बनाया और उसी का नतीजा रहा कि क्रिटिक्स ने इस मूवी को सराहा और मीडिया से जितने भी जुड़े लोग थे उन्होंने इसको लेकर के पॉजिटिव रिव्यू दिया, जिसका सीधा असर देखने को मिला कि कैसे ऑडियंस ने इस मूवी को जाकर के देखा। इसी के साथ ही बड़ा फैसला जिस तरीके से इस मूवी के डायरेक्टर के द्वारा लिया गया कि वो अपनी मूवी रिलीज होने के दिन इसे सिनेमा डे के मौके पर 75 रुपए में दिखाएंगे, इसका भी खासा इंपैक्ट इस मूवी को मिला, जिसकी वजह से थिएटर्स हाउसफुल रहे। आपको बता दें कि नेशनल सिनेमा डे दरअसल 16 सितंबर को था, लेकिन इसको 23 सितंबर को शिफ्ट कराया गया ताकि Brahmastra मूवी को इसका इम्पैक्ट ना पड़ सके। लेकिन इसके बावजूद लोगों ने महंगी टिकट्स नहीं खरीदी और ranbir kapoor की फिल्म Brahmastra देखने के लिए लोग नहीं पहुंचे। उसी के अकॉर्डिंग Chup मूवी को ज्यादातर लोगों का रिस्पॉन्स अच्छा मिल रहा है, प्यार अच्छा मिल रहा है और कहा यह जा रहा है कि जल्द ही ये मूवी अपने बजट से ज्यादा का कलेक्शन क्रॉस कर सकती है और अगर ऐसा कर लिया इस मूवी ने तो कहीं ना कहीं ये उन डायरेक्टर्स, उन एक्टर्स के लिए एक तमाचे का काम होगा, एक आईने का काम होगा जो कि घिसी पिटी स्क्रिप्ट में मूवी बनाते हैं और उनका यही मानना होता है कि बड़े स्टार्स को लेंगे या फिर बड़े बजट की मूवी बनाएंगे तो लोगों को पसंद आएगी। लेकिन लोगों का हमेशा से ही यही कहना है कि मूवी ऐसी होनी चाहिए जो कि उन्हें कनेक्ट कर सके और उसकी कहानी में दम होना चाहिए, और Chup में ये सारी बातें दिखाई देती है। फिलहाल आपकी इस खबर पर क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।